हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। लास्ट वीडियो के माध्यम से हमने हिंदी भाषा के अंतर्गत महत्वपूर्ण पक्ष की चर्चा की है, जो आपके पद और शब्द पद कहलाते हैं, जिसमें विकारी और अविकारी शब्द पद से संबंधित संपूर्ण प्रश्नों को जाना था। ठीक है, कुछ बच्चों के प्रश्न आते हैं कि सीजीपीएससी में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, व्यापम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो भाषा एक ऐसा पक्ष है जहां व्याकरण के अंतर्गत एक टॉपिक से तमाम प्रकार के प्रश्न जो है वो बनते हैं। मेरी यही कोशिश होती है कि यदि आपको किसी टॉपिक में आपको किसी टॉपिक में भटकाव महसूस होता है तो वह भटकाव आपके टॉपिक में आपको महसूस होने ना दे, इसलिए बहुत ही बारीकी से सारी चीज़ों को आपको समझाने का मेरे द्वारा प्रयास किया जाता है। आपके सिलेबस में नेक्स्ट टॉपिक जो आज हम पढ़ने वाले हैं उसमें सिर्फ मेंशन किया है मुहावरा और लोकोक्ति। पाँचवीं तक मुहावरा और लोकोक्ति नहीं होते, लेकिन छठवीं से आठवीं तक मुहावरा और लोकोक्तियों को हिंदी भाषा के अंतर्गत पाठ्यक्रम में स्थान दिया जाता है। इसके पीछे कारण यह है कि जब साहित्यिक रचनाओं को साहित्यकारों के द्वारा किया जाता है तो लेखकों के माध्यम से जब अपने लेख में जहाँ पर गद्य की विधाओं में नाटक, कहानी, एकांकी, उपन्यास जैसे तत्वों का वो प्रयोग करते हैं तो समाज में प्रचलित कुछ मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं, कुछ देशज शब्द हैं, कुछ विदेशज तत्सम तद्भव तमाम प्रकार के शब्द हैं जिनका प्रयोग साहित्यिक रचनाओं में किया जाता है। तो जैसे जैसे साहित्यिक जगत में साहित्यिक रचनाओं ने आगे कदम बढ़ाना शुरू किया तो समाज में व्यक्त बातों को, मुहावरों और लोकोक्तियों को शब्दों के साथ साथ साहित्यिक जगत में स्थान दिया गया। उसी पाठ्यक्रम में हिंदी भाषा में छठवीं से आठवीं हो, चाहे वो हमारे लिए तीसरी, चौथी, पांचवी हो, हिंदी की किताब में कुछ कविता से संबंधित जो छोटे-छोटे कहा आपकी कविताएं हैं वो पाठ जो है पद्यात्मक रूप में दिए जाते हैं। छठवीं से आठवीं तक किसी प्रकार से भी आप रस, अलंकार, छंद की चर्चा नहीं करते। केवल व्याकरणिक पक्ष में जो बहुत बारीक की जो चीज़ें हैं जहाँ भाषा को सीखना और समझना आसान हो जाता है, उन्हीं चीज़ों को आठवीं तक बच्चों को दिया जाता है पाठ्यक्रम में। और उन्हीं पाठ्यक्रम में कहीं ना कहीं उपसर्ग और प्रत्यय और थोड़ी सी संधि की प्रक्रिया और समास की प्रक्रिया को भी जोड़ा जाता है। हालांकि व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि करके बहुत गहराई से आप नौवीं से बारहवीं तक की कक्षा में पढ़ते हैं, लेकिन छठवीं और सातवीं को छोड़कर यदि हम आठवीं के पाठ्यक्रम की बात करें तो आठवीं में स्वर संधि के प्रकारों को और आपके समास के कम से कम दो या तीन समास के परिभाषा और उदाहरणों को जरूर मेंशन किया जाता है ताकि बच्चा आने वाली कक्षा में इसके बारे में आगे बहुत गहराई से समझ सके। तो आज के इस लेक्चर वीडियो में मुख्य उद्देश्य मुहावरा लोकोक्ति के साथ साथ थोड़ा सा उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास को लेकर चलेंगे। तो मेरा ये समझाने के पीछे मकसद ये है कि यदि आपकी परीक्षा के प्रश्न पत्र में जहाँ भाषा कह दिया है तो भाषा को बांधा नहीं जा सकता। भाषा के अलग-अलग प्रकार के पक्ष होते हैं। जैसे कि मैं हमेशा से बताती हूँ, भाषा के दो पक्ष हैं, एक होता है साहित्य खंड और एक होता है व्याकरण खंड। ठीक है, व्याकरण खंड ही सबसे ज़्यादा मजबूती देता है साहित्य खंड को। यदि आपकी व्याकरणिक शुद्धता है तो वाक्य शुद्ध होंगे, यदि आपके उच्चारण में शुद्ध ना है, शुद्धता है तो वर्तनी शुद्ध होंगे। तो मेरा एक प्रयास है कि व्याकरण का कोई भी पक्ष छूटने ना पाए। हालांकि बहुत गहराई में हम नहीं जाएंगे, परंतु ऊपरी तौर से उन चीज़ों को समझते हुए चलेंगे ताकि आपका एक व्याकरण पक्ष पूरा भी हो जाए। यदि प्रश्न आ जाए तो छूटने ना पाए और नहीं आए तो जानकारी हो जाए, है ना। बच्चे पूछते हैं किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, तो हर एक टॉपिक से, एक टॉपिक से अलग-अलग प्रकार के प्रश्न, तमाम प्रकार के प्रश्न जो है वो बनाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे हम थोड़ा सा उपसर्ग को, प्रत्यय को, संधि को, समास को। ठीक है, तो उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास को जानने के लिए हम यहाँ पर चर्चा करते हैं उपसर्ग। ठीक है, अब आप कहेंगे कि उपसर्ग क्या होता है। आप सभी को पता है कि उपसर्ग क्या होते हैं। तो उपसर्ग हम प्रीफिक्स कहते हैं इंग्लिश में इसे। उप का मतलब होता है करीब, पास या नज़दीक। ठीक है, करीब, पास या हम उसे नज़दीक कहते हैं। तो किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़कर उस धातु शब्द में एक नयापन लाता है। तो सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना या उसका निर्माण करना। ठीक है, तो जब किसी धातु शब्द से पहले, जैसे कि दिन एक धातु शब्द है, इसके पहले एक शब्द जुड़ गया जिसका नाम है प्रति। अब यह प्रति शब्द यदि दिन से जुड़ गया और एक नया शब्द बन रहा है प्रतिदिन, तो ऐसे तत्व जो किसी भी धातु शब्द से पहले जुड़कर उस शब्द में एक नयापन, एक विकार, एक रूपांतर या एक परिवर्तन उत्पन्न करते हैं, तो ऐसे शब्दांश जो किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़ते हैं, ऐसे शब्दों को उपसर्ग के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, जब इस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है तो ऐसा करने से शब्द में एक नयापन आता है।
दिन कहने से आपको पता है कोई भी एक दिन हो सकता है, लेकिन इस प्रति शब्द का एक निश्चित अर्थ होता है जिसका मतलब होता है हर। अब प्रतिदिन कहते हैं तो हर एक दिन कहते हैं, प्रति क्षण कहते हैं तो हर एक क्षण कहते हैं, प्रति एक कहते हैं तो हर एक कहते हैं। तो इस तरह जब कोई धातु शब्द से पहले कोई एक शब्द जुड़ जाता है जिससे उस शब्द में एक नयापन, एक विकार या एक रूपांतरण उत्पन्न होता है, तो वहाँ होते हैं हमारे लिए कौन से शब्द? वहाँ होते हैं हमारे लिए उपसर्ग। जैसे यदि वह कहता है देश, ठीक है, अगर वो शब्द कहता है देश, देश से पहले आ जोड़ दें तो बन जाता है आदेश, प्र जोड़ दें तो बन जाता है प्रदेश, वी जोड़ दें तो बन जाता है विदेश, सम जोड़ दें तो बन जाता है संदेश, और इसी प्रकार उप जोड़ दें तो बन जाता है हमारे लिए उपदेश। और ऐसा प्रयोग करने से जो एक सिंपल सा शब्द था देश, उस शब्द में एक नकारात्मकता का प्रभाव आया जब वो देश का विलोम बना देता है विदेश। एक नयापन आया जब वो आदेश कहता है, उपदेश कहता है, प्रदेश कहता है, संदेश कहता है। कुल मिलाकर नयापन है, विकार है, रूपांतरण है और एक परिवर्तन है। और ऐसे शब्द जो किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़ रहा है, ऐसे शब्दों को उपसर्ग कहा जाता है। दूसरी बात, यहाँ पर हम एक चीज़ जान लें कि उपसर्ग की खासियत क्या होती है कि कभी भी धातु शब्द के पहले जुड़ते हैं। जब आप उपसर्ग का प्रयोग करते हैं तो संस्कृत भाषा जो आपकी छठवीं से आठवीं तक पढ़ी जाती है, संस्कृत भाषा में 22 प्रकार का उपसर्ग पाया जाता है। इस 22 प्रकार के उपसर्ग में से हिंदी भाषा में 19 उपसर्ग जो हैं वो प्रयोग किए जाते हैं। मैंने क्या बताया है अभी, संस्कृत की भाषा में 22 प्रकार के उपसर्ग हैं, जिनमें से 19 उपसर्ग का प्रयोग हम अपनी हिंदी भाषा में उसी रूप में करते हैं जिस रूप में वो हमारे लिए संस्कृत में प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, दूसरी बात, हिंदी भाषा के अंतर्गत हमारे पास यहाँ जो है वह 10 प्रकार का उपसर्ग स्वयं की हिंदी का माना जाता है, ठीक है, जो संस्कृत का नहीं है। जब विदेशी हुकूमत आई तो उर्दू के अंतर्गत अरबी और फारसी से मिश्रित, है ना, अरबी और फारसी से मिश्रित लगभग 12 प्रकार के उपसर्ग हैं जो हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। ये उपसर्ग जिनका कोई भी अर्थ नहीं होता, ये उपसर्ग जो एक वर्ण का या दो वर्ण का होता है, ख्याल रखेंगे इन उपसर्गों के कोई भी अर्थ नहीं होते, लेकिन जब इन उपसर्गों के प्रयोग किए जाते हैं तो ये उपसर्ग ऐसे होते हैं जो विशेष तौर पर अपना अर्थ जो है शब्द के साथ में जुड़ते समय बताने लगते हैं। जब ये उपसर्ग किसी धातु शब्द के साथ जुड़ते हैं तो कभी हो जाती है स्वर संधि की प्रक्रिया, कभी हो जाती है व्यंजन संधि की प्रक्रिया और कभी हो जाती है विसर्ग संधि की प्रक्रिया, और शब्द का जो रूप है वह संधि की प्रक्रिया से बदल जाते हैं।
ठीक है, उपसर्ग से निर्मित कभी-कभी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जहां एक शब्द में दो या तीन उपसर्गों के भी प्रयोग जो है वो किए जाते हैं। अधिकांशतः उपसर्ग एक वर्ण का होता है, जैसे कि यदि वो सु कहता है, यदि वो कु कहता है, यदि वो नी कहता है, यदि वो आ कहता है, यदि वो अ कहता है, प्र कहता है, वी कहता है, ये ऐसे उपसर्ग हैं जो एक वर्ण से बना है। कभी-कभी उपसर्ग दो वर्ण के होते हैं, जैसे परी है, परा है, ठीक है, इसी प्रकार उप है, इसी प्रकार अव है, इसी तरह अधि है, इसी प्रकार आपका अभी है। ये ऐसे उपसर्ग हैं जो दो वर्ण से मिलकर बने होते हैं। यहाँ उपसर्ग तीन वर्णों वाला कभी भी नहीं होता है। ठीक है, इन उपसर्गों में अगर देखा जाए तो कुछ उपसर्ग है जैसे कि उत कहा, जैसे कि आपका निर कहा, जैसे कि आपका निस है, इसी प्रकार दूर है, इसी प्रकार दुस है। ये ऐसे उपसर्ग हैं जो व्यंजन संधि और विसर्ग संधि की प्रक्रिया से बदल जाते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब कि इतने प्रकार के उपसर्ग संस्कृत के अंतर्गत पाए जाते हैं। इनके प्रयोग से सु से अच्छा यानी विचार अच्छा है तो सुविचार, कु से हमारे लिए कभी-कभी नकारात्मक शब्द लक्षण है तो कुलक्षण बन जाता है। नी का प्रयोग निमग्न निवारण के लिए, आ का प्रयोग जो है वो आरक्त आमुख के लिए, अ का प्रयोग कभी-कभी नकारात्मक शब्द के लिए, जैसे सत्य है तो असत्य, धर्म है तो अधर्म। प्र विशेष बना देता है, देश से अलग है तो प्रदेश बन जाता है। इसी प्रकार ख्यात है तो प्रख्यात बन जाता है। वी विशेषता बता देता है, ज्ञान में विशेष है तो विज्ञान बन जाता है। इसी प्रकार परि जो चारों ओर के अर्थ को बताता है तो वहन करके चलता है तो परिवहन बन जाता है। परा इसका मतलब पराजय, पराभाव, पराक्रम। अब उप का मतलब अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं छोटे को संबोधित करता है। मंत्री से छोटा है तो उपमंत्री, नाम से छोटा है तो उपनाम। इसी प्रकार अब का प्रयोग भी अवरोध के लिए, अवमानना के लिए होता है। अभी का प्रयोग जो है वो करीब, तो अभी आया है जो तो अभ्यागत बना, जिस पर अभी कोई आरोप लगा है तो अभियुक्त बना। अधि का प्रयोग से अधिकार, अधिमास, अधिकता बताने के लिए किया जाता है। इसी तरह देखा जाए तो अति उपसर्ग के प्रयोग जो है वो अतिशय बताने के लिए किया जाता है, अत्यधिक, अत्याचार ऐसे शब्दों के लिए। उत के प्रयोग से उल्लास जैसे व्यंजन संधि, उद्घोष जैसे व्यंजन संधि के नियम, निर्झर निर्गुण के लिए विसर्ग संधि का प्रयोग, निस्संतान से विसर्ग संधि के प्रयोग, दुर्जन और दुस्साहस करके विसर्ग संधि के प्रयोग होते हैं। और ये सारे उपसर्ग हैं जो हमारे लिए संस्कृत के उपसर्ग जो है वो कहलाते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अब यदि वो हिंदी के उपसर्गों की बात करता है कि हिंदी के उपसर्ग कौन-कौन से हैं, तो देखने वाली बात है कि हिंदी के उपसर्गों में हम अ का प्रयोग करते हैं, ठीक है, हम अध का प्रयोग करते हैं, हम नी का प्रयोग करते हैं, हम भर का प्रयोग करते हैं, ठीक है, हम बीन का प्रयोग करते हैं, ठीक है, और ये सारे हमारे लिए हिंदी के उपसर्ग जो है वो बन जाते हैं। अ, अध, नी, भर, बीन। तो आस, अजान, अनजान कहता है, ठीक है, अनमोल कहता है, बिन सोचे कहता है, भरपेट कहता है, निकम्मा निगोड़ा कहता है, अधजला अधमरा कहता है। ये हमारे लिए हिंदी के उपसर्ग हो जाते हैं। उर्दू के उपसर्गों की यदि हम बात करें तो उर्दू के उपसर्गों में हम अगर बात कर रहे हैं उर्दू का उपसर्ग, तो ये खासियत हो जाती है उर्दू के उपसर्ग की कि उसका जो प्रभाव है थोड़ा सा अलग हो जाता है। जब वो ला कहता है, जब वो खुश कहता है, जब वो अल कहता है, इसी प्रकार बद कहता है, इसी प्रकार बे है, इसी प्रकार बा है, इसी प्रकार आपका देखा जाए तो हम हैं, सर है, इन सब का उपयोग जो है वो किया जाता है। लाचार लावारिस कहता है, खुश मिजाज कहता है, अलगरज कहता है, बदनाम कहता है, बेखौफ कहता है, बाकायदा कहता है, इसी प्रकार हम सफ़र कहता है, सरताज कहता है, और गैर जिम्मेदार कहकर गैर उपसर्ग का भी प्रयोग जो है वो किया जाता है। इनसे बनने वाले शब्द उर्दू के होंगे, हिंदी से बनने वाले शब्द हिंदी के होंगे, और कहीं ना कहीं आपके जो संस्कृत के शब्द हैं वो हमारे तत्सम प्रभावी होंगे। अब इन उपसर्गों से किस प्रकार के प्रश्न आते हैं उसकी चर्चा हम थोड़े देर बाद करेंगे। अब जान लेते हैं कि प्रत्यय क्या होता है। किसी भी धातु शब्द के बाद में जुड़ने वाला, प्रति यानी साथ में चलने वाला, ए माने कि शब्द, यानी कि किसी भी धातु शब्द के अंत में जुड़ने वाला, ठीक है, धातु शब्द के अंत में जुड़ने वाला शब्द कहलाता है हमारे लिए प्रत्यय, ठीक है। अब अगर एक शब्द है, मान लीजिए कहता है जैसे कि बिकाऊ। अब देखा जाए तो यहाँ बिक जो मूल धातु शब्द है उसमें आऊ प्रत्यय जुड़ा है। इसी तरह अगर एक नया उदाहरण लिया जाए, जैसे कि अगर वो कहता है पंडित, अगर वो कहता है जैसे कि पंडित, अब इस पंडित में अगर हम त्या जोड़ देते हैं प्रत्यय के तौर पर, तब हमारे लिए शब्द बन जाता है पांडित्य। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि शब्द का वो अंश जो किसी भी धातु शब्द के अंत में जुड़ता है, ऐसे शब्दांश को प्रत्यय कहा जाता है। अब यह प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्यय की प्रकार की बात की जाए तो प्रत्यय जो होते हैं वह तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहला होता है हमारे लिए कृत या कृदंत प्रत्यय, और ये क्या प्रत्यय होते हैं, इसे प्राइमरी सफिक्स कहा जाता है, जो किसी भी क्रिया के मूल धातु शब्द में जुड़ता है। दूसरा होता है हमारे लिए तद्धित प्रत्यय, जिसे नॉमिनल सफिक्स कहा जाता है। ये कभी हम भाववाचक संज्ञा बनाते हैं तो जातिवाचक संज्ञा, इसी प्रकार सर्वनामिक शब्द के साथ में, इसी प्रकार विशेषण शब्द के साथ में जो प्रत्यय जुड़ते हैं उन प्रत्ययों को कहा जाता है तद्धित प्रत्यय, जो हमारे लिए नॉमिनल सफिक्स कहलाते हैं। तीसरा, आप जानते होंगे कभी-कभी ऐसा होता है कि स्त्रीलिंग को पुल्लिंग में बदलने के लिए और पुल्लिंग को स्त्रीलिंग में बदलने के लिए कुछ प्रत्यय शब्द जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अधिकांशतः हम पुल्लिंग शब्द का ही स्त्रीलिंग में परिवर्तन करते हैं। तो पुल्लिंग का स्त्रीलिंग में परिवर्तन वाले जो प्रत्यय होते हैं उसे कहा जाता है, स्त्रीलिंग में परिवर्तन वाले शब्द को प्रत्यय के तौर पर क्या कहा जाता है, उसे स्त्री प्रत्यय कहा जाता है, यानी कि फेमिनाइन सफिक्स। और इस तरह तीन प्रकार के प्रत्यय शब्द हैं जो हमारे पास पाए जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह आपके आज के लेक्चर वीडियो में उपसर्ग प्रत्यय से भी संबंधित प्रश्न हैं जो मैं थोड़ा सा सॉल्व करवाऊंगी। इसके बाद में हम जानेंगे संधि समास की प्रक्रिया को, फिर हम जाएंगे आपके उप आपके मुहावरा और लोकोक्ति में। तो किसी भी प्रकार से परेशान ना हो कि ये तो टॉपिक आपके लेक्चर वीडियो के माध्यम से दिए जा रहे हैं, सिलेबस में तो हैं ही नहीं। चूँकि आठवीं तक के स्तर में, छठवीं से आठवीं तक थोड़े से उपसर्ग प्रत्यय का प्रयोग, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि जब साहित्यिक रचनाओं में से कोई पाठ्यक्रम के अंतर्गत गद्य में कोई कहानी या किसी कविता के अंदर कोई शब्द लिए जाते हैं, तो जिस तरह शब्द रचना के अंतर्गत हमने तत्सम तद्भव तमाम प्रकार की चीज़ों को जाना था, वैसे ही गद्य रचना के अंतर्गत उपसर्ग प्रत्यय और संधि समास के शब्द का प्रयोग जो है वो दिया जाता है। और जब आपको अपठित गद्यांश पूछे जाते हैं तो उस अपठित गद्यांश के अंतर्गत कहीं ना कहीं इस उपसर्ग प्रत्यय से संबंधित प्रश्न भी पूछ लिया जाता है। तो जब हम अनसीन पैसेज बनाएंगे उस समय मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगी कि किस तरह अनसीन पैसेज में यही ग्रामेटिकल पोर्शन है जो पूछे जाते हैं। तो बिना किसी समय को गंवाते हुए हम उपसर्ग प्रत्यय के प्रश्न को हल करते हैं, फिर जानेंगे संधि समास, फिर जानेंगे मुहावरा और लोकोक्ति। सबसे पहला प्रश्न क्या पूछता है, निम्न में से कौन से शब्द में हिंदी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। ठीक है, अभी मैंने आपको क्या बताया था, हिंदी उपसर्ग, संस्कृत का उपसर्ग और उर्दू का उपसर्ग। तो कभी-कभी बेटा आपकी परीक्षा में अलग-अलग प्रकार के शब्द जो है वो पूछे जाते हैं। कभी डेफिनेशन पूछ लिया जाता है, किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़ने वाले शब्दांश को कहा जाता है, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, ऐसे प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। और कभी-कभी ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि इस शब्द में किस प्रकार का उपसर्ग है या प्रत्यय है, इस शब्द से निर्मित शब्द कौन से प्रत्यय उपसर्ग के प्रयोग से बना है। तो सबसे पहली बात कि निम्नलिखित में कौन से शब्द में हिंदी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, कहता है ऑप्शन ए दिया है अधमरा, ऑप्शन बी दिया है अधिकार, ऑप्शन सी दिया है भरपेट और ऑप्शन डी दिया है ए और सी दोनों। ठीक है, तो दूसरी बात कि सबसे पहली बात कि संस्कृत के उपसर्गों को हम ध्यान रखेंगे बेटा, जब वो संस्कृत का उपसर्ग है तो दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए तत्सम उपसर्ग नाम लिख देता है। तो संस्कृत के उपसर्गों को हम तत्सम उपसर्ग के नाम से पुकारते हैं और इसी हिंदी के उपसर्गों को तद्भव उपसर्ग के नाम से पुकारा जाता है। अगली बात, जो आपके अरबी और फारसी के उपसर्ग है ना, उसे विदेशज उपसर्ग के भी नाम से पुकारा जाता है। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, अगर वो संस्कृत के उपसर्गों का प्रयोग करता है तो उसके शब्द जो होंगे वो संस्कृत प्रभावी होंगे, यानी कि तत्सम वाले शब्द होंगे। लेकिन जो साधारण बोलचाल के होंगे ना, ऐसे शब्द हिंदी के होंगे। इसलिए आपने सुना होगा अधमरा और भरपेट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ये दोनों में हिंदी के उपसर्ग का प्रयोग जो है वो किया गया है। अधिकार जो है वो संस्कृत का उपसर्ग है। तो हिंदी के उपसर्ग को तद्भव, संस्कृत के उपसर्ग को तत्सम और उर्दू के उपसर्ग को विदेशज उपसर्ग कहा जाता है। इसके अलावा हम कभी-कभी अंग्रेजी के उपसर्ग का भी प्रयोग करते हैं। जब हम कहते हैं सब इंस्पेक्टर कहते हैं, सब डिवीज़न कहते हैं, डिप्टी डायरेक्टर कहते हैं, डिप्टी जनरल कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार हेड जमादार कहते हैं, हेड प्रिंसिपल कहते हैं। ये ऐसे हैं जो अंग्रेजी के उपसर्ग की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो विदेशज के अंतर्गत उर्दू के अरबी, फारसी और अंग्रेजी वाले प्रभाव जो है वो विदेशज की श्रेणी में आते हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न शब्दों में, निम्न शब्दों में उपसर्ग पहचानिए। अभ्यास में कौन सा उपसर्ग है, अभिभावक में कौन सा उपसर्ग है और अभ्यागत में कौन सा उपसर्ग है। क्या वो ऑप्शन नंबर ए अब है, ऑप्शन नंबर बी अभी है, ऑप्शन नंबर सी अभी है और ऑप्शन नंबर डी अभ्य है। जब हम अभ्यास का विच्छेद करके देखेंगे तो हम ये पाते हैं कि यहाँ पर हमारे लिए कौन सी संधि हो जाती है, आपकी यहाँ पर व्यंजन संधि आपकी जो हो जाती है वो आपकी संधि की प्रक्रिया में स्वर संधि हो जाती, ठीक है। देखा जाए तो अभी उपसर्ग का प्रयोग जो है वो आस में हुआ है, तो अभिधन आस कहता है, इससे बन जाता है हमारे लिए अभ्यास, ठीक है। इसी प्रकार देखा जाए तो अभी उपसर्ग जो है वो भावक शब्द के साथ में जुड़ा है तो बनता है हमारे लिए अभिभावक। इसी प्रकार अभी उपसर्ग जो है वह आगत शब्द के साथ में जुड़ता है और हमारा शब्द बन जाता है अभ्यागत, ठीक है। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर अभियास में, अभ्यास में, अभिभावक में और अभ्यागत में कौन सी संधि है आपकी, कौन से उपसर्ग हैं, अभी मतलब अभी उपसर्ग का यहाँ पर जो है प्रयोग जो है वो किया गया, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न, अब अगला प्रश्न पूछ रहा है उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्दारंभ में, शब्दांत में, मध्य में या कोई नहीं। मैंने पहले ही डेफिनेशन बताई थी, किसी भी धातु शब्द के आरंभ में यानी किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़कर उस शब्द में एक नयापन लाने वाले शब्द को उपसर्ग कहा जाता है। शब्द के अंत में जो जुड़ते हैं उसे प्रत्यय कहा जाता है। किसी भी शब्द के अंत में जुड़ने वाला प्रत्यय होता है और शब्द के प्रारंभ में जुड़ने वाले को उपसर्ग के नाम से पुकारा जाता है। मध्य में अगर कोई वर्ण जुड़ रहा है या कोई शब्द जुड़ रहा है तो किसी भी शब्द के मध्य में शब्द नहीं जुड़ते, वर्ण जुड़ते हैं और उसमें आपके मध्य संयोग के नाम से उसे पुकारा जाता है। लेकिन उपसर्ग का प्रयोग शब्दारंभ में किया जाता है। अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। नी उपसर्ग से निर्मित शब्द नहीं है। कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें संस्कृत के या हिंदी के नी उपसर्ग का प्रयोग नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है निहित, ऑप्शन नंबर बी है निकुंज, ऑप्शन नंबर सी है निवारण और ऑप्शन नंबर डी है निर्झर। तो नी का प्रयोग हित के साथ में जुड़कर निहित बना, नी का प्रयोग वर्ण के साथ में जुड़कर निवारण बना, नी का प्रयोग कुंज के साथ में निकुंज बना। लेकिन यहाँ पर यहाँ निर धन झर उपसर्ग का प्रयोग हुआ है और इसी सिचुएशन में जब एक हाफ लेटर आते के पहले कोई कंप्लीट लेटर हो, उसके बाद एक कंप्लीट लेटर हो, तो यही हलंत का आरेफ वर्ण बन जाता है और निर्झर से हमारे लिए निर्झर हो जाता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। एक से अधिक उपसर्ग के प्रयोग वाला शब्द है। ऑप्शन नंबर ए है स्वागत, ऑप्शन नंबर बी है आपका अभियान, ऑप्शन नंबर सी है प्रतिपल और ऑप्शन नंबर डी है आपका अभि आपका निमग्न। अभी एक उपसर्ग है, नी एक उपसर्ग है, प्रति एक उपसर्ग है। स्वागत में है जो दो प्रकार के उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ देखा जाए तो सु उपसर्ग है, साथ में आ उपसर्ग है और गत का प्रयोग है। ठीक है, सु आगत कह रहा है। जब वो स्वर संधि की प्रक्रिया करता है तो जब ऊ से मिल जाता है आ तो बन जाता है हमारे लिए वा, और इस सिचुएशन में देखा जाए तो सु आगत से बन जाता है स्वागत। इसलिए यहाँ पर दो प्रकार के उपसर्ग का प्रयोग स्वागत शब्द में किया है। तो एक से अधिक उपसर्ग वाले शब्द का प्रयोग स्वागत शब्द में देखने को मिलता है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कहता है जो प्रत्यय धातुओं के अंत में लगते हैं वे प्रत्यय क्या कहलाते हैं। अब समझने वाली बात है, धातु किसे कहा जाता है? किसी भी क्रिया के मूल रूप को, किसी भी क्रिया के मूल स्वरूप को ही धातु शब्द कहते हैं। किसके मूल स्वरूप को? क्रिया के मूल स्वरूप को धातु शब्द कहा जाता है। ध्यान से समझेंगे, किसी भी क्रिया के मूल स्वरूप को धातु शब्द कहा जाता है। तो जो प्रत्यय धातु शब्द के अंत में लगते हैं वो प्रत्यय कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए है कृत प्रत्यय, ऑप्शन नंबर बी है कृदंत प्रत्यय, ऑप्शन नंबर सी है तद्धित प्रत्यय और ऑप्शन नंबर डी है ए और बी दोनों।
तो अभी मैंने आपको बताया था किसी भी क्रिया के साथ में जुड़ने वाले प्रत्यय को कृत प्रत्यय कहा जाता है और उसी कृत प्रत्यय को कृदंत प्रत्यय यानी कि प्राइमरी सफिक्स कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। और संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के शब्द में जो प्रत्यय जुड़ते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय यानी कि नॉमिनल सफिक्स कहा जाता है। ठीक है। और जब पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाया जाता है और पुल्लिंग के शब्दों को स्त्रीलिंग बनाने के लिए जिस सफिक्स को यूज किया जाता है उसे फेमिनाइन सफिक्स यानी कि स्त्री प्रत्यय के नाम से पुकारा जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, पांडव शब्द में कैसा प्रत्यय है? ऑप्शन नंबर ए है कृदंत, ऑप्शन नंबर बी है तद्धित, ऑप्शन नंबर सी है स्त्री और ऑप्शन नंबर डी प्रत्यय नहीं है। पांडव शब्द की अगर हम बात करते हैं तो पांडव शब्द का निर्माण किससे हुआ है? आपके पांडु से, ठीक है ना। पांडव शब्द कह रहा है तो जो आपके पांडु वंश थे, पांडव जो थे, इस पांडु वंश से इसका जो है निर्माण जो है वो हुआ है। और चूंकि पांडव कह रहा है तो एक संज्ञा शब्द है जिसका नाम बता रहा है, तो संज्ञा शब्द के साथ में पांडव शब्द कह रहा है तो यहाँ पर पांडु शब्द में अब प्रत्यय जुड़ा है, इसलिए तद्धित का निर्माण यहाँ पर किया है। यानी कि संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के शब्द में अगर कोई प्रत्यय जुड़ रहा है तो उसे तद्धित प्रत्यय कहते हैं। और पांडव वंश जो थे, पांडु जो थे, उस पांडु में अब प्रत्यय जुड़कर पांडव बना, इसलिए यह तद्धित प्रत्यय का उदाहरण माना जाएगा। ठीक है, अब आते हैं आगे। तद्धित प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? ऑप्शन ए है क्रिया, ऑप्शन बी है संज्ञा, ऑप्शन सी है विशेषण और ऑप्शन डी है बी और सी दोनों। अभी मैंने बताया कि क्रिया के मूल धातु शब्द में जो प्रत्यय जुड़ता है उसे कृत या कृदंत यानी कि प्राइमरी सफिक्स कहते हैं। जब किसी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ में जो प्रत्यय जुड़ता है उसे ही तद्धित कहते हैं। तो जी हाँ, संज्ञा के साथ में भी जुड़ता है और विशेषण के साथ में जुड़ता है, तो इसका आंसर आएगा आपका, आपका डी। तो संज्ञा, विशेषण और सर्वनाम के साथ में अगर कोई प्रत्यय जुड़ता है तो उसे तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे कि यदि वो प्रत्यय में संज्ञा कह रहा है तो जैसे लड़का है तो लड़कपन, इसी प्रकार अगर वो विशेषण कह रहा है मीठा है तो मिठास, कड़वा है तो कड़वाहट, इसी प्रकार अपना है तो अपनापन कहते हैं। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण में जुड़ा उसे ही तद्धित प्रत्यय कहते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। अनियर प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन ए दर्शनीय, ऑप्शन बी पठनीय, ऑप्शन सी रमणीय और ऑप्शन डी सभी। यह संस्कृत का प्रत्यय शब्द है, यह संस्कृत का प्रत्यय शब्द है। जब किसी मूल धातु शब्द में जुड़ता है तब मूल धातु शब्द में जुड़ते समय, जैसे कि पठ मूल धातु शब्द है, इस मूल धातु शब्द में जुड़ते समय र को साइलेंट कर दिया जाता है और केवल अनीय बचता है। इसलिए यहाँ पर हमारे सभी शब्दों में दर्श में अनियर है, रमण में अनियर है, पठ में अनियर है, यानी कि आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सभी में अनियर प्रत्यय के प्रयोग जो है वो किए गए हैं। तो पठनीय, रमणीय, खदनीय, दर्शनीय कहता है तो वहाँ पर अनियर प्रत्यय के प्रयोग जो है वो किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ई प्रत्यय किस शब्द में नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है तेली, ऑप्शन नंबर बी है माली, ऑप्शन नंबर सी है हथेली, ऑप्शन नंबर डी है अलबेली। ठीक है, तो ई प्रत्यय का प्रयोग तेल में ई से तेली बना, माल में ई, माला में ई लगाने से माली बना, अलबेला में ई लगाने से अलबेली बना, लेकिन हाथ में हमने ली नहीं लगाया, यहाँ एली प्रत्यय का प्रयोग किया है, हाथ में एली जोड़ा तो हथेली बना। ठीक है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में ई प्रत्यय का प्रयोग जो है वो नहीं किया गया है। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, और अगला क्वेश्चन यहाँ से आपको संधि से दिया गया है। तो इस संधि को समझने के लिए हम जाते हैं इस प्रक्रिया को जानने के लिए कि आखिर संधि और समास क्या होते हैं, क्योंकि यहाँ से कुछ क्वेश्चन संधि के और कुछ क्वेश्चन आपके समास के होंगे। तो यहाँ से जानते हैं कि आखिर संधि क्या होती है। दो वर्ण अक्षरों के परस्पर मिलने से यदि उन वर्ण अक्षरों में किसी प्रकार का कोई विकार या रूपांतरण उत्पन्न होता है तो ऐसी प्रक्रिया को संधि या ज्वाइनिंग कहा जाता है। जैसे कि अगर एग्जाम्पल में अगर कहता है महाधन इंद्र, ऐसी सिचुएशन में यहाँ का आया आ और यहाँ का आया ई, दोनों ने मिलकर बनाया ए, और उदाहरण बन जाता है महा इंद्र से महेंद्र। तो पहले शब्द का अंतिम वर्ण अक्षर और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण अक्षर के मिलने से जो एक नए वर्ण विकार उत्पन्न होंगे, ऐसी प्रक्रिया को संधि की प्रक्रिया कही जाती है। प्राथमिक कक्षाओं में पांचवीं तक संधि को पढ़ाया नहीं जाता, छठवीं में भी उसकी शुरुआत नहीं होती, परंतु आठवीं की कक्षा में संधि की प्रक्रिया से खासकर संस्कृत में स्वर संधि के प्रयोग और खासकर आपके जो हिंदी भाषा में है संधि की प्रक्रिया के कुछ उदाहरण स्वर संधि से लिए जाते हैं। संस्कृत के अनुसार सातवीं की कक्षा में भी कभी-कभी संधि के प्रयोग जो है वो शुरुआती दौर पर देखने को मिलते हैं। तो सातवीं की कक्षा में आपको अगर संस्कृत की किताबों पर पाएंगे तो स्वर संधि होंगी। आठवीं में व्यंजन के एक दो नियमों को मेंशन कर देते हैं, साथ ही समास को भी डाल दिया जाता है। किस भाषा में? संस्कृत में। लेकिन हिंदी भाषा के अंतर्गत जब पाठ के अंतर्गत कुछ उदाहरण लिए जाते हैं तो वहाँ पर व्याकरण के पक्ष के तौर पर उस पाठ में प्रयोग किए हुए ऐसे शब्द जो संधि की प्रक्रिया से निर्मित हो तो वहाँ पर कुछ उदाहरण के तौर पर जानकारी देने के लिए वहाँ पर प्रश्न के तौर पर पूछा जाता है। तो यहाँ पर मेरा मकसद यही है कि यदि किसी भी तरह का प्रश्न संधि और समास से पूछ लिया जाए तो वहाँ पर किसी भी प्रकार की भटकाव महसूस आप ना कर पाएँ। तो यहाँ पर संधि क्या होते हैं? दो वर्ण अक्षरों के परस्पर मिलने से जो एक नया वर्ण विकार उत्पन्न होता है तो ऐसी प्रक्रिया को संधि की प्रक्रिया कही जाती है। और दूसरी बात, यह संधि कितने प्रकार की होती है कहते हैं, तो देखा जाए तो संधि तीन प्रकार की होती है। संधि तीन प्रकार की होती है और इस तीन प्रकार की संधि में जहां दो स्वर वर्ण एक दूसरे से मिलते हैं, जहां पहले शब्द का लास्ट साउंडिंग लेटर, दूसरे शब्द का फर्स्ट साउंडिंग लेटर, दोनों स्वर यानी कि वॉवल्स होता है, और वहां पर जहां दो स्वरों के मिलने से स्वर वर्ण में कोई विकार उत्पन्न हो तो ऐसी प्रक्रिया को स्वर संधि की प्रक्रिया कहते हैं। यह स्वर संधि आपके सजातीय स्वरों में और विजातीय स्वरों में पाया जाता है, यानी कि होमोजेनियस वॉवल्स के अंतर्गत और हेट्रोजेनियस वॉवल्स के अंतर्गत यह संधि की प्रक्रिया पाई जाती है। परंतु पहले शब्द का अंत भी यदि स्वर है, दूसरे शब्द की शुरुआत भी यदि स्वर है और दोनों स्वरों के मिलने से अगर विकार स्वर में उत्पन्न हो रहा है तो ऐसी प्रक्रिया स्वर संधि कहलाती है। इसके अंतर्गत हम दीर्घ स्वर पढ़ते हैं, इसके अंतर्गत हम गुण के बाद में वृद्धि स्वर को पढ़ते हैं। इसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं वृद्धि स्वर संधि को, ठीक है। गुण स्वर संधि के साथ में हम पढ़ते हैं वृद्धि स्वर को, उसके बाद हम पढ़ते हैं यण स्वर संधि को, उसके बाद में पढ़ा जाता है अयादि स्वर संधि को। तो हिंदी की भाषा में केवल पांच प्रकार की स्वर संधि होती है, परंतु संस्कृत की भाषा में स्वर संधि आठ प्रकार की पाई जाती है, ठीक है। तो दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि कहता है। तो कहने वाला बात क्या हुआ कि जिस संधि की प्रक्रिया के अनुसार दो समान वर्ण अक्षर मिलकर दीर्घ की मात्रा में बदल जाते हैं तो वहां होती है दीर्घ स्वर संधि। जहां दो अलग अलग प्रकार के स्वर मिलते हैं और उनके मिलने से एक नए स्वर वर्ण का विकार उत्पन्न होता है तो वहां होती है गुण स्वर संधि। गुण स्वर संधि की प्रक्रिया से निर्मित वर्ण अक्षर किसी भी शब्द के दूसरे या तीसरे वर्ण पर मात्रा के तौर पर होते हैं, ये उसकी पहचान होती है। गुण स्वर संधि की प्रक्रिया से यदि जिस वर्ण का निर्माण हुआ है, यदि अ और आ से मिलता है और उनकी मात्रा में वृद्धि हो जाती है और गुण की तरह वह भी वर्ण के दूसरे और तीसरे अक्षर के ऊपर मात्रा के तौर पर जुड़ते हैं तो वहां पर होती है वृद्धि स्वर संधि। दो स्वरों से मिलकर अंतःस्थ व्यंजन य, र, ल, व का निर्माण होता है और गुण की प्रक्रिया को पलट दिया जाए तो बनती है यण स्वर संधि। इसी तरह वृद्धि की प्रक्रिया को पलटने से अयादि स्वर संधि का निर्माण जो है वो होता है और इन दोनों के भी एक खलस अलग जो है वो पहचान है। चलिए इसकी पहचान की बात करते हैं। कैसे पहचानेंगे? मैंने क्या बताया, दो सजातीय स्वर, यानी कि जब इस अ और आ के बाद में पुनः अ और आ हो, दोनों मिलकर बदल जाते हैं दीर्घ आ की मात्रा में। इसी तरह जब ई के साथ में मिलता है ई, ठीक है, इसी प्रकार उ के साथ में जब मिलता है उ, तो दोनों मिलकर उ की मात्रा और ई की मात्रा में बदल जाते हैं। संस्कृत की वर्णमाला में ऋषि का री से जब पुनः ऋषि का री मिलता है तो दीर्घ री की मात्रा में वो बदलता है। कहने का मतलब दो समान वर्ण अक्षर मिलकर यदि दीर्घ की मात्रा में बदल गए तब वहाँ होती है दीर्घ स्वर संधि। तो डिफरेंट टाइप ऑफ लेटर यानी कि अ और आ से यदि मिलता है हमारा ई, हमारा मिलता है उ और हमारा मिलता है ऋषि का री, तो इसके मिलने से जब वो ए, ओ और अर की मात्रा का निर्माण करते हैं तो वहाँ होती है हमारे लिए गुण स्वर संधि, ठीक है। और ये जो वर्ण अक्षर बन रहे हैं ना, ये वर्णाक्षर दूसरे शब्द के ऊपर टोपी के तौर पर बैठ जाएंगे, ठीक है। अब तीसरा देखते हैं कि जब इसी गुण स्वर संधि से बना हुआ वर्ण अक्षर, गुण स्वर संधि से बना हुआ वर्ण अक्षर यदि अ और आ से यदि मिलता है हमारा ए, हमारा मिलता है ओ, तो ये दोनों मिलकर वृद्धि करके ए की मात्रा में और अ की मात्रा में बदल जाते हैं और यहाँ संधि हो जाती है हमारी वृद्धि, ठीक है। अब यण स्वर संधि की खासियत क्या है कि स्वर से मिलकर बनता है हमारे लिए व्यंजन, है ना। अब क्या होगा, जब इस अ और ई से हमारे लिए ए हुआ था गुण स्वर संधि में, इस नियम को पलट दिया जाए कि ई से अगर अ मिलता है तो बन जाता है ईय, इसी प्रकार उ से अ मिलता है तो बन जाता है उआ, जिसी प्रकार री से यदि अ मिलता है तब बन जाता है र, और संस्कृत की वर्णमाला में री से अ के मिलने पर ल का निर्माण जो है वो होता है। और कहने का क्या मतलब हुआ कि दो स्वरों से एक अंतःस्थ व्यंजन है जिसका निर्माण हो रहा है, तो अंतःस्थ व्यंजन के निर्माण होने की वजह से स्वर और व्यंजन के मिलने से और अंतःस्थ का निर्माण होने से कुल मिलाकर यहाँ देखा जाए तो यहाँ पर मैंने क्या बताया कि दो स्वरों से मिलकर किसका निर्माण हो रहा है, दो स्वरों से मिलकर हमारे लिए अंतःस्थ व्यंजन का निर्माण हो रहा है। इसलिए अंतःस्थ व्यंजन का निर्माण करने की वजह से इस संधि को यण स्वर संधि के नाम से पुकारा जाता है। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, जब य और व के पहले का अक्षर अधूरा होगा, जैसे कि अगर वो अत्यधिक कहता है, ठीक है, इसी प्रकार एग्जाम्पल में अगर वो स्वागत कहता है तो ध्यान रखिएगा कि व से और य से पहले का अक्षर यदि अधूरा है तो ऐसे सिचुएशन में वो यण स्वर संधि की श्रेणी में आता है। अगला एक और जान ले अयादि को, ठीक है। अब आप कहेंगे कि अयादि स्वर संधि क्या, तो जहां स्वरों में अगर किसी शब्द का निर्माण किया जा रहा है और वृद्धि स्वर के नियम को पलट दिया जाए कि जहां अ और ए से मिलकर क्या बन रहा था, वृद्धि स्वर संधि में ए बन रहा था, अब इस नियम को पलट दिया जाए तो बनती है हमारे लिए अयादि स्वर संधि। तो शब्द के मध्य में यदि आता है य और शब्द के मध्य में यदि आता है व, तो अय आय अव आव वाले शब्द का निर्माण होता है। तो वहां पर हमारे लिए जैसे कि पवन कहा, जैसे कि पावक कहा, जैसे कि आपका नयन कहा, तो ऐसे उदाहरण अयादि स्वर संधि की श्रेणी में आते हैं। तो थोड़ा सा रिपीट करके देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि संधि क्या होती है, दो वर्ण अक्षरों के परस्पर मिलने से होने वाले वर्ण विकार की प्रक्रिया को संधि कही जाती है। संधि कितने प्रकार की है? प्राथमिक और माध्यमिक कक्षाओं में से सिर्फ माध्यमिक कक्षाओं में ही संधि को पढ़ाया जाता है, जहां दो स्वरों के मिलने से स्वर में होने वाली संधि को स्वर संधि, जिसके अंतर्गत दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि स्वर संधि होती है। समान वर्ण अक्षर मिलकर यदि दीर्घ की मात्रा में बदल जाते हैं तो दीर्घ स्वर संधि होती है। दो अलग अलग वर्ण अक्षर मिलकर अगर एक नए स्वर का निर्माण करते हैं तो वहां पर गुण स्वर संधि होती है। ठीक है, जहां गुण स्वर संधि से बनकर आया हुआ वर्ण अक्षर अगर मिलता है और मात्रा में वृद्धि हो जाती है तब वहां पर वृद्धि स्वर संधि बन जाती है। अगली बात, गुण स्वर संधि की प्रक्रिया को पलट दिया जाए और गुण स्वर संधि की प्रक्रिया को पलटने से जब अंतः इस व्यंजन का निर्माण होता है तब वहां पर यण स्वर संधि की प्रक्रिया जो है वो पाई जाती है। यदि यण स्वर संधि के बाद में अयादि की बात करें तो वृद्धि स्वर संधि की प्रक्रिया को यदि पलट दिया जाए तो अयादि स्वर संधि बनती है। और इतनी ही संधि में से आठवीं की कक्षा में इन पांच में से कभी दो कभी तीन संधि को ही परीक्षाओं में आपके पूछे जाते हैं या हिंदी की भाषा में उसको समझाया जाता है। संस्कृत की भाषा में इन्हीं संधियों का निर्माण जो है किया जाता है। अगली बात कि इस संधि की प्रक्रिया के अनुसार अगर देखा जाए तो एक संधि होती है हमारी व्यंजन संधि और एक होती है विसर्ग संधि। और हम उस व्यंजन और विसर्ग को कैसे जानेंगे, तो एक चीज ध्यान रख लेंगे कि यदि पहले शब्द का अंत यदि व्यंजन वर्ण से हो रहा है, ठीक है, अगर पहले शब्द का अंत हो रहा है व्यंजन वर्ण से और दूसरे शब्द की शुरुआत भी हो रही है व्यंजन से, तो दूसरी संधि क्या होगी हमारी व्यंजन। जब पहले शब्द का अंत व्यंजन हो, सबसे बड़ी पहचान हलंत वाला, ठीक है, और दूसरे शब्द की शुरुआत व्यंजन या स्वर कोई भी हो सकता है, इन दोनों के मिलने से यदि व्यंजन वर्ण में किसी प्रकार का परिवर्तन हो तो वह प्रक्रिया व्यंजन संधि कहलाती है, ठीक है। और तीसरा क्या है हमारा विसर्ग। विसर्ग के बाद यदि मिलता है स्वर या मिलता है हमारा व्यंजन, ठीक है, विसर्ग और स्वर के साथ में मेल हो या विसर्ग और व्यंजन के साथ में मेल हो और विसर्ग में कोई परिवर्तन हो तो वह प्रक्रिया विसर्ग संधि की श्रेणी में आती है। और यही व्यंजन और विसर्ग संधि को जब आप नौवीं कक्षा में जाते हैं तब वहाँ पर विशेष तौर पर आपको संस्कृत में मेंशन करता है। आपके हिंदी भाषा में भी व्यंजन संधि के कुछ नियमों को हिंदी भाषा में मेंशन किया जाता है। दसवीं के स्तर तक आप जब पहुंचते हैं तब स्वर, व्यंजन, विसर्ग तीनों संधि को विशेष तौर पर पढ़ाया जाता है। तो यहाँ से अब संधि की प्रक्रिया के बाद हम जानेंगे कि समास क्या होते हैं। आपको लग रहा होगा सिलेबस में नहीं है, फिर भी बताया जा रहा है। तो भाषा कह देने से किसी पाठ्यक्रम के अंतर्गत टॉपिक को बांधा नहीं जा सकता। भाषा के दो पक्ष हैं, व्याकरण पक्ष और आपका साहित्य पक्ष। व्याकरण पक्ष के अंतर्गत महत्वपूर्ण टॉपिक में समास भी हैं जो प्रयोग किए जाते हैं।
ठीक है, तो वर्ण अक्षरों के संगम को कही जाती है संधि और शब्द पदों के संयोगों को कहा जाता है समास। जब दो या दो से अधिक शब्द पद मिलकर एक नए शब्द पद का निर्माण करते हैं तो वहां पर होती है समास की प्रक्रिया। दो या दो से अधिक शब्द पद मिलकर जब एक नए शब्द पद का निर्माण करते हैं तब वहाँ होती है हमारे लिए समास की प्रक्रिया। समास की प्रक्रिया में नीला है जो कमल कहें या नीले रंग का कमल कहें तो दो शब्द पद हैं, नीला और कमल। पहले प्रयोग होने वाले शब्द को पूर्व का पद कहा जाता है और बाद में प्रयोग होने वाले शब्द को उत्तर पद या पर पद कहा जाता कहा जाता है। पूर्व और उत्तर पद जब मिलते हैं और इनसे जिस शब्द का निर्माण हुआ उसे ही समस्त पद या समासिक पद कहा जाता है। ठीक है, समस्त या समासिक पद कहा जाता है। ठीक है, तो उसे ही समस्त या समासिक पद कहा जाता है। जब इस समस्त पद को हम अलग करते हैं, पूर्व पद और अलग करते हैं उत्तर पद को, जब इस समस्त पद को अलग किया जाता है पूर्व और उत्तर पद में, तो वह प्रक्रिया समास विग्रह की प्रक्रिया कहलाती है। ठीक है, और समास विग्रह की प्रक्रिया कहलाती है। और इस तरह देखा जाए तो दो या दो से अधिक शब्द पद मिलकर जब एक नया शब्द पद बनाते हैं तो बनने वाले शब्द पद को समस्त या समासिक पद कहा जाता है। इस समस्त या समासिक पद के पदों को पूर्व और उत्तर पद को अलग करने की प्रक्रिया समास विग्रह कहलाती है। और समास कितने प्रकार के होते हैं कहते हैं, तो समास जो होते हैं वो हमारे लिए छह प्रकार का माना जाता है। ठीक है, तो समास के प्रकार की यदि हम बात करें तो समास छह प्रकार का होता है। समास जो है वो छह प्रकार का पाया जाता है। ठीक है, अब सबसे पहला होता है हमारे लिए अव्ययी भाव समास। ठीक है, अव्ययी भाव समास। ठीक है, दूसरा होता है हमारे लिए द्विगु समास, तीसरा होता है हमारे लिए द्वंद्व समास, चौथा होता है हमारे लिए कर्म धारय समास। ठीक है, पांचवा होता है हमारे लिए आपका तत्पुरुष समास। ठीक है, और आपका छठवां होता है बहुव्रीहि समास। ठीक है, अगर इसे सूत्र से जानना है तो इसका एक सूत्र है, जब आपसे पूछ लिया जाए कि समास के प्रकार कैसे होंगे। यदि आपके द्वारा अब तक दादा ये याद कर लिया गया तो समास के प्रकार को समझा जा सकता है। अ से बना अव्ययी भाव, ब से बना बहुव्रीहि, त से बना तत्पुरुष, क से बना कर्मधारय, द से बना द्वंद्व और द से बना द्विगु समास। इसकी पहचान क्या है? जिस समास में पहला शब्द पद अव्यय या अविकारी शब्द वाला हो, यानी कि क्रिया विशेषण का और संबंध बोधक का। ऐसे उदाहरण अव्ययी भाव समास की श्रेणी में आते हैं। प्रतिदिन, यथाशक्ति, आजीवन कहता है तो अव्ययी भाव समास कहलाते हैं। जहां पर पहला शब्द संख्यावाची हो और एक समूह का बोध कराता है तो वो द्विगु समास कहलाता है, तिराहा कहता है। इसी प्रकार आपको एग्जाम्पल के तौर पर पंचवटी कहता है तो द्विगु समास है। जहां दोनों पदों की प्रधानता होती है, एक संयोजक चिन्ह से जुड़ा होता है तो द्वंद्व समास की श्रेणी में आते हैं। विलोम शब्द, विपरीतार्थक लिंग और हमेशा जोड़े में आने वाले शब्द द्वंद्व समास होते हैं। माता पिता, राजा रानी, देश विदेश, घर द्वार कहते हैं तो ये द्वंद्व समास होता है। जहां पहले शब्द के द्वारा दूसरे शब्द पद की विशेषता बताई जाती है, जहां पर आपकी विशेषता बताई जा रही है विशेषण विशेष्य होकर, जहां तुलना की जा रही है उपमेय या उपमान होकर, या तो एक ही रूप का मान लिया जा रहा है तो वहां पर हमारे लिए होते हैं आपके कर्मधारय समास। तो अगर वो नीलकमल कहता है, नील गाय कहता है, मुखचंद्र कहता है, ठीक है, हरी मिर्च कहता है, तो ये महापुरुष महाकवि हमारे लिए कर्मधारय समास होते हैं। जिस समासिक पद रचना में पहले शब्द के द्वारा दूसरे शब्द के अर्थ को निश्चित किया जाता है, जहां दूसरा शब्द क्रिया या विशेषण का होता है और पहला शब्द जो होती है वह हमारे लिए कारक विभक्तियों से प्रभावित होती है। तो जहां पहला शब्द कर्म है तो कर्म तत्पुरुष, पहला शब्द यदि करण है तो करण तत्पुरुष। इसी तरह जहां समासिक पद रचना को विग्रह किया जाता है और विग्रह करते समय कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और इस प्रकार के छह प्रकार के अगर कारक विभक्तियां मिलती हैं तो जहां पर कारक विभक्तियों वाले शब्द हैं वहां तत्पुरुष समास होता है। कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में पर जैसी कारक विभक्तियां यदि शब्द पदों को विग्रह करते समय मिलती हैं तो जिस तरह की कारक विभक्तियां हैं उससे संबंधित तत्पुरुष समास के नाम होते हैं। ठीक है, और अगर आप बहुत गहराई में जाएंगे तो इन्हीं तत्पुरुष समास को संस्कृत के अकॉर्डिंग द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी तत्पुरुष कहते हैं और हिंदी के अनुसार कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण तत्पुरुष समास कहा जाता है। और गहराई में अगर हम द्वंद्व में जाएं तो इतरेतर, समाहार और वैकल्पिक होता है। और इतने अंदर से आपको परीक्षा में, बच्चों की परीक्षा में खासकर आठवीं तक पूछा नहीं जाता। अब अगर वह बहुव्रीहि की बात करता है तो जहाँ कारक विभक्तियां भी हैं, जहाँ विशेषण विशेष्य भी हैं, जहाँ संख्यावाची शब्द भी है, जहाँ दोनों पद की प्रधानता है, हर प्रकार का पक्ष होने के बावजूद अगर दोनों शब्द मिलकर किसी अन्य की पहचान बताते हैं तब बहुव्रीहि समास कहलाता है। ध्यान से समझिएगा बेटा कि क्रिया विशेषण यानी कि आपका एडवर्ब और प्रीपोजिशन यानी कि संबंध बोधक वाले शब्द जो होंगे वो अव्ययीभाव होंगे। जहां पर आपके संख्यावाची विशेषण होगा वो आपका द्विगु होगा यानी कि संख्यावाची शब्द, जहां गुणवाचक विशेषण वाले होंगे वो कर्मधारय होंगे, जहां संयोजक शब्द जो आपके होंगे उस संयोजक शब्द से आपके द्वंद्व समास का निर्माण होगा। जहां कारक विभक्तियां हैं वो तत्पुरुष होंगे, और योग रूढ़ शब्द यानी परंपरा से इन सभी खूबियों के साथ में अगर वो किसी विशेष की पहचान बताते हैं तो हमारे लिए समास में बहुव्रीहि समास हो जाता है। और इससे संबंधित प्रश्नों की अब यहाँ पर हम चर्चा करते हैं कि संधि से प्रश्न कैसे आएंगे और समास से कैसे आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर से हम कैसे देखेंगे कि इसकी संधि कौन सी होगी, तो मैंने आपको बताया था विद्याधन आलय बराबर हो गया हमारे लिए आंसर आपका आएगा ऑप्शन नंबर बी। और कैसे आएगा, जब आप इस शब्द को तोड़ते हैं तो वी के साथ में आप क्या पाते हैं, द में है य और उसके साथ में है आपके आ की मात्रा, और यहाँ से क्या है हमारे पास आलय। अब क्या हमने पाया, पहले शब्द का लास्ट साउंडिंग लेटर और दूसरे शब्द का फर्स्ट साउंडिंग लेटर। जब दो समान वर्ण अक्षर, दो होमोजेनियस वॉवेल्स मिलते हैं तो कैपिटल लेटर में वो कन्वर्ट हो जाते हैं। तो दो समान वर्ण अक्षर जब मिलते हैं तो दीर्घ की मात्रा में बदल जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे लिए दो आ से मिलकर हमारे लिए आ बना। अब हमारे पास यहाँ पर है विद्य, ठीक है, अब यहाँ पर है आ। अब इस सिचुएशन में अगर देखा जाए तो संस्कृत की वर्णमाला में जब हलंत वाले य से आपके द से यदि य मिलता है तो दोनों मिलकर ध की मात्रा में बदल जाते हैं। इस सिचुएशन में जब विद्य धन आलय कहता है तब हमारे लिए दीर्घ स्वर संधि की प्रक्रिया से विद्यालय शब्द का निर्माण जो है वो होता है। और इस तरह हमारे विद्याधन आलय की संधि क्या है बोलता है, तो विद्याधन आलय की संधि हमारे लिए विद्यालय होगी, ठीक है। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन में, इसी संधि के दूसरे पक्ष में आते हैं। संधि का दूसरा पक्ष क्या कहता है, पावक की संधि पहचानिए। पहला है दीर्घ स्वर, दूसरा है गुण स्वर, तीसरा है वृद्धि स्वर, ठीक है। अब और चौथा है हमारे लिए अयादि स्वर संधि। जहां दो समान वर्ण अक्षर मिलते हैं और दीर्घ की मात्रा में बदलते हैं वहां होती है दीर्घ स्वर संधि। यानी कि जब इस अ के साथ में, ध्यान से समझेंगे, इसको पहचानेंगे कैसे, जब इस अ दीर्घ स्वर की पहचान क्या होगी, जब इस अ ई उ के साथ में फिर से यदि अ ई उ मिलता है तो दोनों मिलकर दीर्घ की मात्रा आ ई और उ में बदल जाते हैं। और यह प्रयोग जो है हमारे लिए कौन सी संधि का हो जाता है, दीर्घ स्वर संधि का हो जाता है। इसी तरह जब इस अ और आ से, जब हमारे लिए इस अ और आ से मिल जाता है हमारा कौन सा वर्ण अक्षर, जब हमारे लिए ए मिल जाता है और हमारा ओ मिल जाता है तो दोनों मिलकर वृद्धि करके ए और औ की मात्रा में बदल जाते हैं। और यह संधि की प्रक्रिया किसके नियमों में आ जाती है, यह संधि की प्रक्रिया दीर्घ की हो जाती है। गुण स्वर संधि में क्या होता है, जब इस अ से जब इस अ से मिल जाता है हमारा ई या मिल जाता है हमारा उ, तो अ से और ई मिलता है तो हमारे लिए ए बनता है, अ और ओ से अगर हमारा मिलता है तो ओ बनता है, और यह प्रक्रिया हमारे लिए बन जाती है गुण स्वर संधि की। लेकिन जब अयादि स्वर संधि की बात होती है तो वृद्धि स्वर संधि के नियम को पलट दिया जाता है, यानी कि अब यहाँ पर जो अ और आ से ए और ओ मिल रहे थे, अब क्या होता है, ए से यदि मिलता है अ तब हमारे लिए अय बनता है, ठीक है। इसी प्रकार ए से मिलता है अ तो हमारे लिए आय बनता है, ठीक है। इसी तरह जब वो ओ से मिलता है हमारा अ तो हमारे लिए अव का निर्माण करता है, और इसी प्रकार यदि वो औ से मिलता है अ तो हमारे लिए आव का निर्माण करता है। तो यहाँ पर पौ धन अक से हमारे लिए बनता है पावक, इसलिए पावक की संधि क्या होगी, अयादि स्वर संधि की प्रक्रिया होगी, जो पावक संधि का शब्द का निर्माण जो है वो कर रहा है। अब आते हैं आपके आगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रूल्स बता दिए आपको कि दीर्घ स्वर संधि क्या होगा, दो समान वर्ण अक्षर मिलकर दीर्घ की मात्रा में बदल जाएंगे। गुण क्या होगा, दो अलग अलग स्वर मिलकर एक नए स्वर का निर्माण करेंगे। गुण से बना हुआ वर्ण अक्षर यदि अ और आ से मिलता है तो मात्रा वृद्धि होगी तो वृद्धि हो जाएगी, और वृद्धि संधि के नियम को पलटेंगे तो अयादि बनेगी, और गुण के नियम को पलटा जाता है तो यण स्वर संधि जो है वो बनती है, ठीक है। तो दो तरह के प्रश्न आपको संधि की प्रक्रिया से मैंने आपको समझा दिए। अब आते हैं आगे। अगला है आपका तिराहा में कैसा समास है। तिराहा में कैसा समास है, क्या वो द्विगु है, क्या वो द्वंद्व है, क्या वो कर्मधारय है, क्या वो अव्ययी भाव है। जिस समास का पहला शब्द संख्यावाची हो, जिस समास का पहला शब्द पद संख्यावाची हो, यानी कि ती राहा कह रहा है तो ती धन राहा। अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि संधि की प्रक्रिया में धन के निशान लगाएंगे, समास की प्रक्रिया में धन का निशान नहीं लगेगा। इसलिए कोशिश करेंगे कि जब हम लिखें समास विग्रह, जब परीक्षाओं में अगर आपसे पूछा जाए तो की बात है, विग्रह करते समय तो धन का निशान कभी भी मत लगाइएगा। तो तिराहा में कैसा समास है, तो जिस समास का पहला शब्द संख्यावाची हो, जिस समास का पहला शब्द न्यूमेरिकल्स हो, जिस समास के पहले शब्द में संख्या का प्रभाव हो और वो शब्द किसी समूह या संग्रह को बताएं, तीन रास्तों का समाहार या तीन रास्तों का समूह कह रहा है, तो जिस समास का पहला शब्द पद क्या हो, संख्यावाची, संख्या प्रधान हो, तो वहां होता है हमारे लिए द्विगु समास, ठीक है। जिस समास में दोनों पद प्रधान हो, जिस समास में दोनों पद प्रधान हो, वहां होता है हमारे लिए द्वंद्व समास, ठीक है। जिस समास में पहला शब्द अव्यय प्रधान हो, पहला पद अव्यय प्रधान हो, वहां होता है हमारे लिए अव्ययी भाव समास, ठीक है। और जिस समास में पहला शब्द गुणवाचक वाला हो, जिस समास का पहला शब्द गुणवाचक वाला हो, तो वहां होता है हमारे लिए कौन सा समास, आपका कर्मधारय समास। तो माता पिता, राजा रानी, देश विदेश, घर द्वार कहता है तो द्वंद्व हुआ। यथाशक्ति यथा भक्ति प्रतिदिन प्रतिक्षण कहा तो अव्ययी भाव हुआ। यदि इसी प्रकार कहता है मुखचंद्र कहता है, हरि का मिर्च कहता है, अंधकूप कहता है, महाराज कहता है तो कर्मधारय। लेकिन अगर द्विगु की बात करें यानी कि संख्यावाची होकर क्या बताएगा वो? समाहार या वो किसी समूह को संबोधित करेगा, तभी वहां पर होंगे हमारे लिए कौन से समास? द्विगु समास। तो जिस समास का पहला शब्द पद संख्यावाची प्रधान हो और दोनों पद मिलकर किसी समूह या समाहार को बताएं तो द्विगु। तो तिराहा, पंचवटी, पंचरत्न, नवग्रह कहता है, नवरात्रि कहता है, तो द्विगु समास की श्रेणी में आएंगे। अब यहाँ पर कह रहा है माता पिता में समास है। अभी मैंने बताया जिस शब्द पद में दोनों पदों की प्रधानता होती है और एक योजक चिन्ह के द्वारा जुड़ा होता है तो ऐसे समास द्वंद्व समास की श्रेणी में आते हैं। और द्वंद्व के अंतर्गत अपोजिट वर्ड्स, अपोजिट जेंडर और ऑल टाइम पेयर वाले वर्ड्स जो है वो आते हैं। ठीक है, कारक विभक्ति वाला हमारे लिए तत्पुरुष होगा। यहाँ पर हमारे लिए अव्यय की प्रधानता होगी, ठीक है, यहाँ कारक की प्रधानता होगी, ठीक है, इसी प्रकार बहुव्रीहि में अन्य पद की प्रधानता होगी, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा, दोनों पद प्रधान होंगे, ठीक है। और इस तरह आपके संधि और समास से प्रश्न जो है वो आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब आता है अगला पक्ष जो है हमारा मुहावरा और लोकोक्ति का, ठीक है। ये आपके सिलेबस में मेंशन है। अब आप कहेंगे कि इतना सब बताने की क्या ज़रूरत थी, तो मैं बार-बार आपको बता रही हूँ कि भाषा कह देने से हम उसके व्याकरण को सीमा दायरा में बांध नहीं सकते। व्याकरण के छोटे-छोटे बहुत सारे पक्ष होते हैं जिससे संबंधित प्रश्न आपको पूछा जाता है। तो हम यहाँ जानेंगे कि आखिर ये मुहावरा और आपकी लोकोक्ति क्या होती है, ठीक है। तो अब हम जाते हैं कि ये मुहावरा क्या होता है। मुहावरा तथा लोकोक्ति दो अलग तत्व होते हैं जो समाज में परंपरा और प्रचलन से लोगों को प्रदान किए जाते हैं, ठीक है। तो मुहावरा एक अरबी भाषा का शब्द है जो हिंदी भाषा में मुहाविरा से मुहावरा के तौर पर प्रयोग किया जाता है। तो मुहावरा अरबी भाषा में मुहाविरा के नाम से पुकारा जाता है, जो हिंदी भाषा में प्रचलन के तौर पर प्रयोग किए जाते हैं। पहली बात, यह मुहावरा एक वाक्यांश होता है। इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग करने के लिए कब जब दिया जाता है तो मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया तो जाता है, परंतु वहाँ जब यह एक निश्चित भाव या अर्थ को बतलाता है। मुहावरा एक लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करता है।
बगैर वाक्य के मुहावरा अपने अर्थ को प्रस्तुत नहीं कर सकता। जब मुहावरे का प्रयोग किया जाता है तो मुहावरा एक विशेष लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत कर है। तीन चार शब्द का होकर भी मुहावरा बगैर वाक्य के अधूरा होता है। इस मुहावरे को जब वाक्य से हटा दिया जाता है तो इसका प्रभाव वहीं समाप्त हो जाता है। अधिकांशतः मुहावरे शरीर के अंगों पर आधारित होते हैं, जैसे कि आंखें दिखाना कहें, ठीक है ना। इसी प्रकार अगर हम उंगली में नचाना कहें, ठीक है। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो दांत काटी रोटी होना, तो उंगली में नचाना कहें, दांत काटी रोटी होना कहें, पेट में दांत होना कहते हैं, कमर टूटना कहते हैं, आसमान में पैर रखना कहते हैं, गाल बजाना कहते हैं, उंगलियां कलम करना कहते हैं। कुल मिलाकर मुहावरा एक वाक्यांश है। मुहावरा एक वाक्यांश है जो विशेष लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करता है, विशेष लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करता है। जैसे कि अगर देखा जाए तो अगर वो उंगली में नचाना कह रहा है, इसका मतलब है अपने इशारों पर नचाना। आंखें दिखाना कह रहा है तो इसका लाक्षणिक अर्थ है डराना या धमकाना। तो <coughs> मुहावरा क्या हुआ? मुहावरा एक वाक्यांश है जो बगैर वाक्य के अधूरा होता है। इस मुहावरे का एक लाक्षणिक अर्थ होता है। दिए गए मुहावरे का जब हम प्रयोग करते हैं तो वहीं पर उस लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करना होता है जहां वाक्य में उसका भाव जो है वो प्रस्तुत होता है। जबकि लोकोक्ति क्या है? तो लोक उक्त बातों को लोकोक्ति के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। तो लोकोक्ति क्या है कहते हैं तो लोक उक्त बातों को लोकोक्ति कही जाती है। तो लोक मतलब साधारण जनता जो कहीं निवास करती है, उस लोक उक्त बातों को ही लोकोक्ति कही जाती है। जो किसी को समझाने के लिए लोक उक्त बातों को लोकोक्ति कही जाती है, जो किसी को समझाने के लिए, किसी को प्रेरणा देने के लिए, किसी को व्यंग मारने के लिए या किसी को समझाने और चेतावनी देने के लिए लोगों के द्वारा समाज में इसका प्रचलन देखने को मिलता है। इसी लोकोक्ति का अन्य नाम कहावत भी होता है। जो कही गई बात है उसे कहावत के भी नाम से पुकारा जाता है। यह एक संपूर्ण कथन होता है, यह स्वतंत्र होता है। अगर वाक्य से हटा भी दिया जाए तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगर वो एग्जाम्पल कहता है जैसे कि अंधों में काना राजा, ठीक है, अगर कहता है अंधों में काना राजा, इसी प्रकार कहता है अधजल गगरी छलकत जाए, इसी प्रकार कहता है एग्जाम्पल के तौर पर नौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, ऊंची दुकान फीका पकवान कहता है। तो ऐसे कथन जो विशेष तौर पर पूर्णता और विशेष रूप से किसी समाज में उक्त लोगों के प्रचलन द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी प्रदान होती है, तो ऐसे तत्वों को लोकोक्ति कहा जाता है। तो मुहावरा और लोकोक्ति को एक बार और समझेंगे। मुहावरा वाक्यांश होता है जबकि लोकोक्ति संपूर्ण कथन होती है। मुहावरा अरबी भाषा का शब्द है जो हिंदी में प्रयोग किया जाता है मुहावरा के नाम से, जबकि लोक उक्त बातों या लोक उक्त कथनों को लोकोक्ति या कहावत कही जाती है। मुहावरा बगैर वाक्य के अधूरा होता है, लोकोक्ति के लिए ऐसी कोई आवश्यकता नहीं होती है। जब मुहावरे का प्रयोग किया जाता है तो उसके लाक्षणिक अर्थ होते हैं जो वाक्य में जिस भाव के जगह पर इस्तेमाल होना है उसे वहाँ किया जाता है, जबकि लोकोक्ति का प्रयोग करने के लिए पहले किसी प्रसंग या कथा या कोई वक्तव्य कहा जाएगा, उसके बाद में मुहावरे का प्रयोग, सॉरी उसके कहा जाएगा, उसके बाद में लोकोक्ति के प्रयोग वहाँ पर किए जाते हैं। मुहावरे को वाक्य से हटा दें तो इसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। लोकोक्ति के साथ में ऐसा कोई बंधन नहीं है। अधिकांशतः मुहावरे तीन चार शब्द के भी होकर बगैर वाक्य के अधूरे हैं, जबकि दो या चार शब्द का हो तो भी वाक्य लोकोक्ति जो है वो पूर्ण होती है। मैक्सिमम मुहावरे बॉडी पार्ट्स पर डिपेंड करते हैं। अधिकांशतः मुहावरों का अंतिम वर्ण जो है वो ना होता है, लेकिन विशेष अर्थ किसी यथार्थ सच्चाई अनुभव को साझा करने के लिए, चेतावनी देने के लिए, लोगों पर व्यंग कसने के लिए लोक उक्त कथन का प्रयोग जो है समाज में परंपरा से प्राप्त होती है और उसे लोकोक्ति कही जाती है। और इससे संबंधित प्रश्न की अब हम यहाँ पर चर्चा करेंगे और यह बहुत महत्वपूर्ण पक्ष है जो आपके सातवीं आठवीं की पुस्तक में हिंदी भाषा में बच्चों के पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो कहानी या कुछ ऐसी कथा प्रसंग होती है जहाँ उसके प्रयोग किए जाते हैं, उससे संबंधित प्रश्न आपको मुहावरा लोकोक्ति का वाक्य में प्रयोग करने के लिए जरूर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी अन्य परीक्षा को दे रहे हैं तो उसमें अलग प्रकार के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो इस मुहावरा और लोकोक्ति से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे इसकी चर्चा अब हम यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन इस पे मुहा-, मुहावरे से संबंधित प्रश्न पूछा, आस्तीन का सांप, आस्तीन का, आस्तीन का सांप मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन ए साथ देने वाला, ऑप्शन बी धोखा ना देने वाला, ऑप्शन सी धोखा देने वाला साथी और ऑप्शन डी साथ देने वाला दुश्मन। तो आस्तीन का सांप यदि कहा जाए तो इसका एक विशेष लाक्षणिक अर्थ है वो मित्र जो हमारे साथ तो रहता है परंतु हमें वो धोखा देता है। तो आस्तीन का सांप का प्रयोग धोखा देने वाले साथी या मित्र को संबोधित करने के लिए किया जाता है कि इतने समय तक वह मित्र उसके साथ रहा, लेकिन उस मित्र ने अगर उसके साथ दगाबाजी कर दी तो उसको संबोधित करने के लिए इसका प्रयोग जो है वो किया जाता है। मोहन इतने दिन तक मेरे साथ मित्र बनकर रहा, मुझे नहीं पता था कि वह आस्तीन का सांप निकलेगा, ऐसा प्रयोग जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ने क्या पूछा है, निम्न मुहावरे का सही विकल्प चुने।
धूप, बाल धूप में सफेद ना होना, ठीक है, ये एक मुहावरा है, है ना, मतलब एक अर्थ है, ठीक है। निम्न मुहावरे का सही विकल्प चुने। बाल धूप में सफेद ना होना, ऑप्शन ए है बूढ़ा होना, ऑप्शन बी है असमय बाल सफेद होना, ऑप्शन सी है बहुत अनुभवी होना, ऑप्शन डी है बहुत मूर्ख होना। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो बाल धूप में सफेद नहीं किए हैं मैंने अगर कहता है, क्योंकि उसे बहुत सारा एक्सपीरियंस है, यानी कि बहुत अनुभवी जो व्यक्ति होता है, इस अर्थ को संबोधित करने के लिए बाल धूप में सफेद ना होना जैसे मुहावरे का प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला क्वेश्चन, परीक्षा लेना इस अर्थ हेतु कौन से मुहावरे का प्रयोग किया जाएगा? कलम तोड़ना, कसौटी पर कसना, अक्ल के घोड़े दौड़ाना या कोई नहीं। परीक्षा लेना अगर कह रहा है तो जब हम किसी को कसौटी पर कसते हैं तब वहां पर हम उसकी परीक्षा जो है वो लेते हैं। कलम तोड़ना का मतलब होता है कि बेवजह चीजों को लिखना। इसी प्रकार अक्ल के घोड़े दौड़ाना मतलब कि सोच विचार करना। और अगर कह रहा है तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, परीक्षा लेना इस अर्थ के प्रस्तुत करने के लिए कसौटी पर कसना, इस मुहावरे का अर्थ होता है परीक्षा लेना, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन सा विकल्प मुहावरा नहीं है? मन को मारना, तीन तेरह करना, आंखें दिखाना, चोर चोर मौसेरे भाई। कुल मिलाकर अभी जो चीजें मैंने बतलाई उसे समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर तीन ऑप्शन ऐसे जो अधूरे लग रहे हैं, मन को मारना, आंखें दिखाना, तीन तेरह करना, लेकिन एक विशेष प्रभाव वाला नजर आ रहा है जो है चोर चोर मौसेरे भाई। तो <clears throat> कहीं ना कहीं अंतिम वर्ण अक्षर ना होना पहचान देता है। अब अगर वो अंधों में काना राजा कह रहा है, इसी प्रकार अगर कहते हैं एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि थोथा चना बाजे घना, अब आपके दिमाग का कंफ्यूजन कहता है कि लास्ट साउंडिंग लेटर यदि ना है तो थोथा चना बाजे घना भी तो हमारे लिए मुहावरा होना चाहिए। लेकिन बेटा ध्यान रखिएगा, मुहावरे का अंतिम वर्ण ना तो है, मुहावरे अधिकांशतः शरीर के अंगों पर आधारित है, तीन से चार शब्द होकर भी ये बगैर वाक्य का अधूरा नजर आएगा। मन को मारना कहें, आंखें दिखाना कहें, तीन तेरह करना कहें, इसमें स्पेशल इफेक्ट नजर नहीं आता। लेकिन चोर चोर मौसेरे भाई कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये एक विशेष अर्थ को संबोधित करने वाले वक्तव्य का उदाहरण दे रहा है। इसलिए निम्न में से कौन सा विकल्प मुहावरा नहीं है कह रहे हैं, तो चोर चोर मौसेरे भाई मुहावरा नहीं है, क्योंकि यह लोकोक्ति के अंतर्गत आने वाला उदाहरण है, लोक उक्त बात है, इसलिए इसे लोकोक्ति कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है लोकोक्ति का अर्थ है, ऑप्शन नंबर ए अप्रचलित उक्ति, ऑप्शन नंबर बी लोक में प्रचलित उक्ति, ऑप्शन नंबर सी लोक उक्त कथन। तो लोकोक्ति क्या होती है? लोक में प्रचलन में जो शब्द होते हैं वो लोक उक्त कथन, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी, ए और सी दोनों।
नहीं, यहाँ पर गलती है <clears throat> बी और सी दोनों, ठीक है, कि लोक में प्रचलित उक्ति और लोक उक्त कथन, यानी कि लोक उक्त कथन को लोकोक्ति कहते हैं, जो लोक और समाज में प्रचलित उक्ति होती है उसे लोकोक्ति कहते हैं। तो टाइपिंग मिस्टेक थी, थोड़ा ध्यान रखेंगे। तो आंसर होगा बी और सी दोनों, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मढ़े जाते, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? ऑप्शन नंबर ए है कंजूसी करना, ऑप्शन नंबर बी है सीमित साधनों में काम चलाना, ऑप्शन नंबर डी है छोटे होकर बड़ा काम करना, और ऑप्शन नंबर डी है सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। तो चूहा बहुत छोटा है जिसके चमड़े से नगाड़ा जो बड़े आकार का है उसको मढ़ा नहीं जा सकता, यानी कि सीमित साधनों में बड़े काम जो है वो नहीं होते। इस लोकोक्ति का एक विशेष अर्थ होगा। सारा जीवन तो लोगों को सताते रहे, अब किसी से मदद की, अब किसी से सारा जीवन तो लोगों को सताते रहे, अब किसी से मदद की आशा करना व्यर्थ है, क्योंकि खाली स्थान, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। अब यहाँ दिया है चार लोकोक्ति, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से होए, है ना, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से होए कह रहा है। और अगला ऑप्शन क्या कह रहा है? अगला ऑप्शन कह रहा है ओठों निकली कोठों चली, अपनी अपनी डफली अपना अपना राग। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जब इसका प्रयोग किया जा रहा है, किसका, इस लोकोक्ति का, तो मैंने क्या बताया कि जब लोकोक्ति के प्रयोग किए जाते हैं तो इसी तरह लोकोक्ति का प्रयोग होता है कि लोकोक्ति के प्रयोग से पहले कोई कथन, कोई उक्ति या किसी घटना या प्रसंग का उल्लेख करते हैं और उसके स्पष्टीकरण के लिए लोक उक्त कथन का प्रयोग किया जाता है कि सारा जीवन तो लोगों को सताते रहे, अब किसी से मदद की आशा व्यर्थ है, क्योंकि जब बोया पेड़ बबूल का तो आपके आम कहाँ से होए, इसका प्रयोग जो है वो यहाँ पर उचित तौर पर माना जाएगा। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। लोकोक्ति पूर्ण व स्वतंत्र होती है, जबकि मुहावरा क्या होता है? क्या वो पारिभाषिक है, क्या वो परतंत्र है, क्या वो समासिक है, क्या वो वाक्यांश है? तो मुहावरा हमारे लिए आपका वाक्यांश होता है। तो कहने का मतलब कि आपके पाठ्यक्रम में जहां मुहावरा और लोकोक्ति से प्रश्न पूछे जाते हैं, कहीं छोटे-छोटे तत्व में उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास से भी प्रश्न छठवीं से आठवीं के स्तर तक पाठ्यक्रम में हिंदी भाषा में जो है वो गद्यांश के अंतर्गत जो शब्द होते हैं उनसे लिए जाते हैं। तो आज के इस लेक्चर वीडियो में विशेष पक्ष तो हमारा मुहावरा और लोकोक्ति का था, परंतु उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास को समझाते हुए मैंने इन चीजों को बतलाया। एक बार थोड़ा सा अच्छे से जानने का प्रयास करेंगे तो इन चीजों में हम सबसे खूबी से जानेंगे कि आखिर ये तत्व क्या होते हैं। तो किसी भी धातु शब्द के पहले जुड़कर उस शब्द में एक नयापन, एक विकार या एक रूपांतर उत्पन्न करता है, तो ऐसे शब्द को उपसर्ग कहा जाता है।
और किसी भी धातु शब्द के अंत में जुड़कर उस शब्द में विकार या रूपांतर उत्पन्न करने वाले को प्रत्यय शब्द कहा जाता है। संस्कृत में 22 प्रकार के उपसर्गों में से हिंदी में हम उनके 19 उपसर्गों का, स्वयं की हिंदी के 10 और उर्दू के हम 12 उपसर्गों का प्रयोग जो है वो करते हैं। साथ ही यहाँ विदेशज उपसर्ग के तौर पर अंग्रेजी का भी प्रयोग जो है वो किया जाता है। प्रत्यय तीन प्रकार के, कृदंत या कृत, तद्धित प्रत्यय और आपका एक स्त्री प्रत्यय। ठीक है, दो वर्ण अक्षरों के मिलने से जब नया वर्ण विकार उत्पन्न हो तो संधि की प्रक्रिया, दो शब्द पदों से मिलकर अगर एक नए शब्द पद का निर्माण हो तो समास की प्रक्रिया कहलाती है। मुहावरा वाक्यांश है, जबकि लोकोक्ति संपूर्ण कथन होती है। लोक उक्त बातों को लोकोक्ति या कहावत कहते हैं और लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करने वाले को मुहावरा के नाम से पुकारा जाता है। आज के लेक्चर वीडियो में मुहावरा लोकोक्ति से संबंधित उपसर्ग प्रत्यय संधि समास से व्याकरण के महत्वपूर्ण पक्षों को हमने पूरा किया है। एक तत्व होता है आपका वाक्य विचार, जिसे हम वाक्य व्यवस्था कहते हैं ना, सरल मिश्र संयुक्त वाक्य होते हैं, परंतु उसकी पढ़ाई आपको विशेषतः नौवीं दसवीं के बाद से कराई जाती है। ठीक है, लेकिन अर्थ के आधार पर वाक्य की बात करें तो सकारात्मक, नकारात्मक, संकेतार्थक, इच्छार्थक, आज्ञार्थक, इसी प्रकार आपका संभावनार्थक वाक्य होते हैं, प्रश्नवाचक वाक्य होते हैं जो अर्थ के आधार पर होते हैं। ठीक है, लेकिन एक प्रश्न आपके वाक्यांशों का एक शब्द आपको पूछा जाता है आठवीं की कक्षाओं में, जहां पर आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूट के माध्यम से चीजें पूछी जाती है। तो आखिर ये वाक्यांश क्या होते हैं और अनसीन पैसेज जिसे अपठित गद्यांश कहते हैं। संस्कृत की भाषा में विशेष तौर पर अपठित गद्यांश दिया जाता है, लेकिन हिंदी के पाठ्यक्रम में भी अपठित गद्यांश से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। और इसका प्रयोग करने का मतलब ये होता है कि आपके मानसिक कौशल को परखने के लिए एक ऐसे गद्य खंड दे दिए जाते हैं जिससे संबंधित प्रश्न दिए जाते हैं और उन प्रश्नों को उस गद्य खंड से ढूंढकर उसके उत्तर को लिखना होता है। तो वाक्यांशों का एक शब्द क्या है और साथ ही अपठित गद्यांश क्या होते हैं, कैसे उसके प्रश्न आते हैं, इसकी चर्चा हम आने वाले वीडियो में करेंगे। तो ऐसे ही मेरे साथ बने रहें। मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार और हमेशा की तरह मैं एक ही बात कहती हूँ, thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।